Student subscribe तो बनता है।
Welcome student, question number fourth of exercise 5.2। The adjoining pie chart gives the marks score in examination by student. ये आपको ना मार्क्स शो कर रहा है स्टूडेंट ने अलग अलग सब्जेक्ट में, है ना, ये डिग्रीज में दिए हुए हैं, 65, 90 डिग्री, 55 डिग्रीज में दिए हुए हैं। तो आपको टोटल मार्क्स स्टूडेंट ने जो ऑब्टेन किए वो कितने हैं, 540। उस स्टूडेंट ने जो मार्क्स ऑब्टेन किए टोटल 540 हैं। आपको बताना उसने किस सब्जेक्ट में 105 मार्क्स ऑब्टेन किए। अब ये तो एंगल में दिए हुए हैं और ये टोटल मार्क्स दिया हुआ है। अब टोटल मार्क्स का मतलब क्या है, 360 डिग्री, ठीक है, पूरे सारे सब्जेक्ट में जोड़ के उसके 540 हैं। सारे सब्जेक्ट का मतलब है 360 डिग्री एंगल में। तो 540 मार्क्स का मतलब है आपके कितने डिग्री, 360 डिग्री, ठीक है। आपको बताना है 105 मार्क्स किसके बराबर होगा। तो आप एंगल निकाल लोगे, पाई चार्ट एंगल में दिया हुआ है, तो आपको पता लग जाएगा किस सब्जेक्ट में ये मार्क्स आए। यूनिटरी मेथड, ठीक है, रेशियो प्रोपोर्शन जिसको अनुपात समानुपात बोलते हैं। 105 इंटू 360 डिग्री डिवाइडेड बाय 540, ठीक है। कैंसिल कर देते हैं 10 की टेबल से, डिग्री नहीं कैंसिल करेंगे, ओनली टेन थर्टी सिक्स जा थ्री सिक्सटी, टेन फिफ्टी फोर जा फाइव फोर्टी, ठीक है। अब 9 की टेबल से नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर। अब 2 की टेबल से डिग्री तो चल ही रहा है, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स। अब 3 की टेबल से थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन और थ्री वन जा थ्री। थर्टी फाइव टू जा सेवेंटी डिग्री अपॉन वन का मतलब है सेवेंटी डिग्री। अब सेवेंटी डिग्री इस पाई चार्ट में किस सब्जेक्ट का दिया हुआ है, तो ये दिया हुआ है हिंदी का। तो ये जो 105 मार्क्स हैं वो किस सब्जेक्ट में है आपके, हिंदी। इस तरह से फाइंड करा हमने, क्योंकि यहाँ हमें एंगल्स में दिए हुए थे मार्क्स, इसलिए हमने एंगल निकाल लिया इस 105 का। किसकी हेल्प से, टोटल मार्क्स के एंगल की हेल्प से। बी पार्ट है how many marks more marks were obtain by student in mathematics than Hindi. Hindi से ज़्यादा कितने ज़्यादा मार्क्स मैथ्स में आए। अब देखिए हिंदी के डिग्री में मार्क्स दिए हुए 70 और मैथ्स के 90। और अभी हमने देखा था फर्स्ट क्वेश्चन में हमने फाइंड किया है 70 डिग्री बराबर किसके था, 105 मार्क्स के, है ना। तो 70 डिग्री 105 मार्क्स के बराबर था, तो 90 डिग्री किसके बराबर होगा, तो unitary method again 90 degree into 105, answer marks में है ना, मार्क्स, मार्क्स मिलेंगे हमें, डिग्री से डिग्री तो कैंसिल आउट हो जाएगा, डिग्री से डिग्री कैंसिल आउट हो गया, 10 की टेबल से कैंसिल कर देते हैं, टेन नाइन जा टेन सेवन जा, ठीक है, अब सेवन की टेबल से कैंसिल कर देते हैं। सेवन वन जा सेवन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव और सेवन वन जा सेवन, फिफ्टीन नाइन जा वन थर्टी फाइव, है ना, upon one, one thirty five upon one का मतलब क्या है, वन थर्टी फाइव। ये तो मैथ्स के मार्क्स आ गए। अब वो बोल रहे हैं मैथ्स में कितने ज़्यादा मार्क्स आए Hindi से, तो डिफरेंस निकाल लेते हैं दोनों का, है ना, अंतर निकाल लेते हैं। मैथ्स और मैथ्स के मार्क्स है वन थर्टी फाइव, Hindi के हैं वन जीरो फाइव, तो दोनों का डिफरेंस आ गया थर्टी मार्क्स। तो मैथ्स में तीस मार्क्स ज़्यादा लेके आया है Hindi के कंपैरिजन में। ठीक है, आया समझ आप लोगों को, I hope आ गया होगा। सो करते हैं बेटा third part. Examine whether the sum of marks obtained in social science and mathematics is more than science and Hindi. क्या सोशल साइंस और मैथ्स के मार्क्स जोड़ के, है ना, जोड़ने पे वो ज़्यादा आ रहे हैं साइंस और Hindi के मार्क्स जोड़े हुए जो उनका सम है उनसे? तो साइंस और Hindi के मार्क्स का सम लेस है ऐसा भी बोल सकते हो, या ऐसे बोल दीजिए सोशल साइंस और मैथ्स के मार्क्स का सम ज़्यादा है Hindi और साइंस के मार्क्स से। तो पहले मार्क्स पता होना चाहिए। Hindi और मैथ्स के तो हमने पिछले पिछले क्वेश्चन में निकाले ही हैं वन जीरो फाइव और वन थर्टी। सोशल के निकाल लेते हैं। थ्री सिक्सटी डिग्री बराबर है आपका टोटल मार्क्स कितने थे, फाइव फोर्टी के बराबर। तो सिक्सटी फाइव डिग्री है आपकी एस एस टी की, डायग्राम में दिया हुआ है सिक्सटी फाइव डिग्री, और साइंस की एट्टी डिग्री। तो सिक्सटी फाइव और एट्टी डिग्री निकाल लेते हैं। टोटल मार्क्स दिया हुआ है फाइव फोर्टी, यानी थ्री सिक्सटी बराबर आपको फाइव फोर्टी दिया हुआ था। तो सिक्सटी फाइव डिग्री हो जाएगा किसके बराबर, sixty five into five forty upon three sixty. Degree से डिग्री कैंसिल आउट हो गया। ओके, टेन की टेबल से अब नाइन की टेबल से कर देते हैं। नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स। टू की टेबल से कर देते हैं, टू थ्री ज़ा टू टू ज़ा। ओके, नाउ इंटू करते हैं और टू से डिवाइड करते हैं। आउटकम आ गया one ninety five by two which is equals to ninety seven by point five. कैसे, टू नाइन जा एटीन वन, अगला नंबर ड्रॉप किया फिफ्टीन, टू सेवन जा फोर्टीन वन रिमाइंडर। ठीक है, अब वन को रिमाइंडर में वन है, हम डेसिमल में आंसर देना चाहते हैं, पॉइंट लगाया तो ये वन हो गया आपका टेन, टू फाइव ज़ा टेन, रिमाइंडर आ गया ज़ीरो, तो नाइन्टी सेवन पॉइंट फाइव। सो अब सोशल के मार्क्स पता लग गए, अब साइंस के मार्क्स निकाल लेते हैं। ठीक है, three sixty degree equals to five forty marks है, तो साइंस की डिग्री दी हुई थी एट्टी डिग्री, तो eighty degree into five forty divided by three sixty degree, degree to degree cancel कर देते हैं। ओके, टेन की टेबल से टेन, है ना, दोनों को टेन की टेबल से कैंसिल कर दिया।
नाइन की टेबल से कर देते हैं, ये एट्टी तो as it is, nine six ज़ा नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, टू की टेबल से कर देते हैं, एट्टी एज इट इज़, ये टू थ्री ज़ा टू टू ज़ा। अब टू की टेबल से एट्टी और टू में टू की टेबल से कैंसिल आउट लगाते हैं, तो टू फोर्टी ज़ा थ्री एज इट इज़ और टू वन ज़ा टू, फोर्टी थ्री ज़ा one one twenty, one twenty upon one, one twenty, तो वन ट्वेंटी मार्क्स साइंस में। अब देखते हैं सम, किस किस का सम बोला था आपको, बोला था सोशल और मैथ्स का सम, इनका सम आ गया 232.5। देखिए ये तो होल नंबर था, इसमें डेसिमल के बाद कोई डिजिट नहीं है तो हमने इसको पॉइंट जीरो लगा दिया। Five plus zero five, point के नीचे point, five plus seven twelve, one carry nine है ना, थ्री और वन फोर, फोर और नाइन थर्टीन, थर्टीन का थ्री और वन कैरी गया, वन और one two, two two thirty two point five आ गया एस एस टी और मैथ्स का सम। अब साइंस और Hindi का सम, साइंस के मार्क्स और Hindi के मार्क्स का सम, ठीक है, वन ट्वेंटी साइंस में थे और वन जीरो फाइव Hindi में थे, तो ये आ गया आपका टू ट्वेंटी फाइव। क्या एस एस टी और मैथ्स का जो सम आ रहा है मार्क्स का वो ज़्यादा है साइंस और Hindi के मार्क्स के सम के? तो यस, है ना, ये ज़्यादा है, जो, क्योंकि इनका सम आ रहा था two thirty two point five और इन दोनों का सम तो सिर्फ कितना आ रहा था टू ट्वेंटी फाइव, तो yes it is more than the sum of marks, है ना।
video देखने के लिए आप सभी प्यारे बच्चों का धन्यवाद।